Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPPSC से आप सभी को पता है कि बहुत सारी जो वैकेंसी हैं वो आती हैं, जिसमें आपका पीसीएस का एग्ज़ाम है, RO ARO का एग्ज़ाम है, बीईओ का एग्ज़ाम है और अभी तो एपीएस की भर्ती भी आने वाली है और भी बहुत सारी जो भर्तियां हैं वो ये आयोग जो है UPPSC वो करवाता है। तो इस बार जो है आयोग बहुत सारी जो नई चीज़ें हैं वो सोच रहा है और उसके साथ एक जो बड़ा बदलाव है वो भी करने जा रहा है। और पीछे तो आपने एक बदलाव देखा ही था कि पीसीएस से ऑप्शनल जो है वो हटा दिया गया था, यूपीजी के उसमें डाल दिया गया है। लेकिन अब जो बदलाव करने जा रहा है वो सभी भर्तियों के लिए है और सभी जो बच्चे हैं उनके हित में है। और जो बदलाव है वो आपको इसी pcs 2023 से देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद आपका RO ARO एग्ज़ाम होगा, एपीएस की भर्ती होगी या फिर आगे जो भी भर्तियां हैं उन सभी में आपको ये जो बदलाव है वो देखने को मिल जाएगा। आप सभी को पता है कि आयोग जो है एग्ज़ाम लेता है तो उत्तर प्रदेश के जो बड़े-बड़े आपके ज़िले हैं, 17-18 जो ज़िले हैं, उन्हीं ज़िलों में जो अपनी परीक्षा है, एग्ज़ाम है, वो करवाता था। तो आप सभी को पता है कि यूपी में 75 ज़िले हैं, तो बाकी ज़िलों के बच्चों को उन ज़िलों में जाना पड़ता था जिनके यहाँ सेंटर नहीं पड़ता है, दूर जाना पड़ता था। जैसे कि आप छोटे जो ज़िले हैं, कोई भी ज़िला ले लीजिए, महोबा, बांदा, इस तरफ चित्रकूट, तो इनको इलाहाबाद या झांसी या कानपुर इस तरफ जाना पड़ता था और भी छोटे-छोटे ज़िले। तो आयोग इस बार विचार कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो एग्ज़ाम सेंटर हैं वो बनाए जाएं, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़िलों को बनाया जाए ताकि आपके पास वाले ज़िले में ही आपका जो सेंटर है वो पड़े। यानी कि अगर आपका ज़िला सेंटर नहीं बनता है, आपके ज़िले में आयोग का सेंटर नहीं है, आयोग, आयोग एग्ज़ाम नहीं करवा रहा है, तो आपके आसपास वाला जो ज़िला है उसी में आपका जो सेंटर है वो जाए। यानी कि इस बार जो आपके पहले 18-19 सेंटर जो शहर रहते थे, इस बार आपको कम से कम, कम से कम 35 से 40 के समथिंग जो है और भी बढ़ सकते हैं। अभी चुनाव हो रहा है और सारी चीज़ें उसमें देखी जा रही हैं कि कहाँ पर सुटेबल होगा। और भी बहुत सारी सूचना मिल रही है कि हो सकता है कि जो आपके इंटर कॉलेज के साथ साथ जो प्राइवेट कॉलेज रहते हैं, आ, तो प्राइवेट जो कॉलेज हैं उनको भी सेंटर हो सकता है बनाया जाए। तो अभी बात चल रही है और उस पर देखिए आगे क्या होता है। लेकिन ये तो बात निश्चित है कि इस बार आपके सेंटर जो हैं वो शहर बढ़ने वाले हैं और आपको आसपास का ही आपका ज़िला जो है मिलेगा सेंटर, एग्ज़ाम सेंटर के लिए, अगर आपके ज़िले में नहीं बन रहा है। तो ये एक अच्छी खबर है विद्यार्थियों के लिए और अच्छा जो बदलाव है वो करने जा रहा है आयोग, तो एक अच्छी खबर है। चलिए आगे आयोग से संबंधित, अगर UPPSC से संबंधित आगे जो भी अपडेट मिलती है तो आपको चैनल, इसी चैनल के माध्यम से जो जानकारी है वो प्राप्त हो जाएगी। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.